एनीबी धाना चेतर में सरकार की कोरोना गाइडलाइन की अवहेलना करने पर चालान काटे गए एनीबी धाना प्रिभारी रवेंद्र कविया ने अलवन्यूस के रिपोर्टर युवराज शर्मा को बताए कि आमजन को समझना चाहिए कि कोरोना की दूसरी वेव घातक है इससे बचाव का साधन सिर्फ अपनी सुरक्षाई है बिना मास्क पहने और बिना सोशल डिस्टेंसिंग के घर से अनावशक निकलना जान लेवा साबित हो सकता है पुलिस के चालान काटने का मकसद सिर्फ यही है कि जनता कोरोना को लेकर जाग रुखो और वहाँ सरकार की गाइडलाइन की पालना करें वर्तमान में कोरोना महावारी की जो दूसरी लहर आई है वो अक्ते दिक तदर्वनाक है इसके प्रतिकमे समेदन सीन रहना है इसी वी अनुपालना में जिलापरसासन के द्वारा सोसल डिस्टेंसिंग और मास्क लगा करके लोगों को बाहार आने की रिक्वेस्ट की गई है जो लोग इन लोगों का पालंग नहीं कर रहे हैं उन लोगों के प्रति हम शक्ती से चालान काट रहे हैं अश्वी शाथ के दिसानिंदेश में अट्वाटर साथ के देत्रत्रतु में लोग लगातार अनुरत पूरे अलवर्ट साहल की पुलीस सभी थामों पर अपने नाकाबंदी पोहंट्च लगा करके चालान कर रहे हैं और गाडियों से इस जिग्माज से हम अवेर भी कर रहे उनके खिलाम हम सक्त कारवई कर रहे हैं और आगे भी यह सक्त कारवई जारी रहेगी इससे लोगों से अपिक्षा है कि वो लोग घरों में रहें अनौशन बार नहीं है विदी आता है तो सोचल डिस्टेंसिंग का पूर्ण पालन करते हुए है